अटैक की पोजीशन पर उसको घबराहट हो रही है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, उसका उल्टा हाथ अचानक सुन होता हुआ आ रहा है, दिल में बहुत तेज दर्द हो। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की वीडियो में। और आज की वीडियो में बात करने वाली हूँ कि अगर किसी को अचानक हार्ट अटैक आता है, आपके परिवार में कोई जानकारी अचानक चलते चलते अगर आपको कोई ऐसा केस दिख जाए तो किस प्रकार आप उस व्यक्ति की जान बचा सकते हैं। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि आजकल हृदय रोग होना बहुत ही आम हो गया है, चाहे वो वॉल्व ब्लॉक हो रहे हो, चाहे किसी की बंडल ब्रांच ब्लॉक हो रही हो, आप देख सकते हैं कार्डियक अरेस्ट होने लगे हैं अचानक लोगों को, और ये समस्याएं इतनी ज़्यादा बढ़ गई हैं। तो मुझे लगता था कि एक ऐसी वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूं जिसमें आपको ये समझा सकूं कि अगर किसी के साथ ऐसी कोई सिचुएशन बन रही है तो कैसे उस व्यक्ति की जान आप उस समय बचा सकते हैं, या फिर गॉड फॉरबिड अगर आपके साथ ऐसी कोई सिचुएशन बन जाती है तो आप अपने आप को कैसे क्योर कर सकते हैं। मैं ऐसा कोई दावा नहीं कर रही कि इससे बिल्कुल ब्लॉकेज खुल जाएगी या बंडल ब्रांच बिल्कुल ठीक हो जाएगी, क्योंकि ऑफ कोर्स जिन रोगों को आने में समय लगता है उनको जाने में भी समय लगता है। लेकिन ये मैं आपको इमरजेंसी के लिए बता रही हूँ क्योंकि बहुत ही अच्छे पॉइंट्स हैं, मैंने कई पेशेंट्स को अप्लाई कराए भी हैं, मैंने बताए भी हैं और उनको फ़र्क भी हुआ है। ये ऐसी सिचुएशन होती है दोस्तों कि आपके पास अगर मान लीजिए कोई भी नहीं है तो आप स्वयं के लिए भी ये चीज़ कर सकते हैं। अगर कोई ऐसी समस्या है कि हॉस्पिटल काफ़ी दूर है आपके घर से और आपको लग रहा है कि एम्बुलेंस आने में टाइम लग जाएगा, तो ऐसे में आप ये ट्रीटमेंट करके उस व्यक्ति को इतना स्टेबल कर सकते हैं, कम से कम वो हॉस्पिटल पहुंच के अपना इलाज करा सके। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए मैं सीधा आपसे एक्यूप्रेशर पॉइंट्स के बारे में बात करना चाहूंगी। कौन सा एक्यूप्रेशर पॉइंट आपको उस समय दबाना है, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, मैं आपको मार्क करके दिखा रही हूँ। यहाँ पर बिल्कुल ये हमारा रिस्ट जॉइंट है, ठीक है, और बिल्कुल इस जगह पे यहाँ पर हमारा एक पॉइंट होता है जिसे हम कहते हैं एस सेवन। दोस्तों एक्यूपंक्चर में ये पॉइंट बहुत ज्यादा महत्व रखता है क्योंकि इसको पेस मेकर पॉइंट भी कहा जाता है, यानी कि अगर आप इस पॉइंट को रेगुलर बेसिस पे आप अप्लाई करते हैं, सुबह उठने के बाद या रात को सोने से पहले अगर आप इस पॉइंट को रोजाना दबाते हैं तो आपको पेसमेकर नहीं लगेगा। ये मैं नहीं कह रही, ये एक्यूपंक्चर थियरी बता रही है कि आप इस पॉइंट को अगर रोजाना प्रेस करते हैं तो आपको ये लाभ मिलते हैं। उसके अलावा दूसरा पॉइंट आपका कौन सा होता है, वो होता है यहाँ पर, जिसे हम कहते हैं एच नाइन। तो आप देख रहे हैं जो हमारी रिंग फिंगर होती है उधर के साइड पे हमारे नेल के बिल्कुल कॉर्नर पर है ये निशान भी, ठीक है। इसको कैसे आप अप्लाई करना है, बहुत सिंपल है दोस्तों। अगर आपको लग रहा है कि किसी के साथ ऐसी समस्या बन रही है कि वो हार्ट अटैक की पोजीशन पर उसको घबराहट हो रही है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, उसका उल्टा हाथ अचानक सुन होता हुआ आ रहा है, दिल में बहुत तेज दर्द हो रहा है, पाल्पिटेशन फील हो रही है, अगर इस तरह की कोई भी समस्या आपको दिख रही है तो आपको ये पॉइंट प्रेस करना है। उस समय कौन सा, यहाँ पर ऐसे आपको पॉइंट प्रेस करना है और ये एक से दो मिनट तक आप प्रेस कर सकते हो। दोबारा देखिए, इस तरीके से, बहुत तेज प्रेशर नहीं देना है, बहुत हल्का नहीं देना है, यहाँ पे इस तरीके से हाथ रखना है और इस तरीके से आप इसको प्रेस करना शुरू कर देंगे और ये आपको दोनों हाथों पे करना है। मैंने एक रील आप सबके साथ शेयर की थी, आपने बहुत पूछा था कौन से हाथ पे, दोनों हाथों पे, क्योंकि एक्यूपंक्चर पॉइंट्स दो शरीर के दोनों तरफ चलते हैं। तो ये दोनों हाथों पे आपको प्रेस करते रहना है मरीज के जब तक कि उसकी जो कंडीशन है वो स्टेबल ना हो जाए। दूसरा ये पॉइंट यहाँ होता है तो आपको इसको दबाने की जरूरत नहीं है, आप उंगली पकड़ के मरीज के ऐसे रोटेट करना शुरू कर दीजिएगा, ठीक है। ऐसे ये वाला हाथ देखिए, ठीक है, ये आप एक दो मिनट तक बिल्कुल इस तरह से रोटेट करते रहिए। इससे क्या होता है कि अगर अचानक से किसी भी तरह से साइनोवियल नोड अचानक से बिल्कुल काम करना बंद करती है, ठीक है, ऐसी कोई समस्या आती है, तो ये हमारे जो हृदय में है हार्ट को पंप करने में सहायक होता है, अकॉर्डिंग टू एक्यूपंक्चर थियरी अच्छा काम करता है, तो ये आप कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप इस पॉइंट को रोजाना प्रेस करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल प्रोडक्शन नहीं होता है बहुत ज्यादा और आपका हृदय जो है वो भी स्वस्थ रहता है, आपका बीपी कंट्रोल रहता है। तो प्लीज इन पॉइंट्स को आप रेगुलर भी अप्लाई किया कीजिए अगर आप चाहते हैं कि फ्यूचर में आपके साथ ये समस्या ना आए। एक चीज और ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर ऐसा कुछ भी आपको लग रहा है कि मरीज के साथ इस तरह की कोई भी समस्या आ रही है तो उनको खांसने के लिए बोलिए <coughs> इस तरीके से, या जोर से सांस लेना है, ऐसे मुंह से सांस लेने के लिए उनको बोलिए। इससे क्या होता है, आपके हृदय को पंप करने का टाइम मिल जाता है ब्लड को, और वो वापस से इस तरह पंप करने की पोजीशन में आ जाता है। इससे क्या होता है कि एक समय मिल जाता है मरीज को कि वो हॉस्पिटल पहुंच जाए और उसकी जान बचाई जा सके। तो ये कुछ सावधानियां हैं और ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनको अगर आप यूज करते हैं तो आप किसी व्यक्ति की जान बचा सकते हैं ऐसे समय पर जब उसके आसपास कोई नहीं है, आसपास कोई फार्मेसी नहीं है, डॉक्टर नहीं है, हॉस्पिटल जाने में टाइम लग रहा है, तो प्लीज आप ये पॉइंट जरूर इस्तेमाल करें, आपको अमेजिंग रिजल्ट्स मिलेंगे दोस्तों। बाकी की डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगी ताकि आप समझ सकें कि ये थ्योरी किस तरीके से काम करती है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी। अगर रही हो तो अपनी फैमिली, फ्रेंड्स और जो आपका सर्कल है, जितने भी ग्रुप्स है, सब में शेयर कीजिए, ना जाने किसकी वीडियो काम आ सके। मैं मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए। Be Healthy, Be Holistic. जय हिंद। और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि ऐसी ही हेल्थ रिलेटेड वीडियोस मैं आप सबके साथ शेयर करती रहती हूँ।